Chilli and garlic के तमाम व्यूअर्स को आज के इस नए वीडियो में welcome, स्वागतम, खुशामदीद, सलाम। आपने मटन और chicken के साथ बहुत सी सब्जियां खाई होंगी, जैसे शलजम गोश्त, गोभी गोश्त, पालक गोश्त, या हम chicken के साथ भी बनाते हैं पालक chicken, छोले chicken या और इस तरह की बहुत सी सब्जियां। आज जो मैं डिश बनाने जा रही हूँ वो ना आपने कभी खाई होगी ना कभी सुनी होगी। ये मेरी अपनी ईजाद है जो कि है chicken khurfa साग। तो हम इसे बनाते हैं, वीडियो को लास्ट तक देखिए। chicken khurfa साग बनाने के लिए हमने लिया है 1 किलो chicken. इसके साथ ही हमने ये 3 बंच लिए हैं खुरफे के, जिन्हें हमने अच्छी तरह वॉश कर लिया और इसके मोटे स्टेम्स जो थे वो हमने निकाल दिए और इसको बीन कर धोकर तैयार कर लिया। 1 टेबलस्पून कुटा हुआ लहसुन लिया, आप लहसुन का पेस्ट भी ले सकते हैं। और 1 टीस्पून हरी मिर्च का हमने हरी मिर्च को कूट लिया। 2 मीडियम प्याज जिसे चॉप कर लिया, 2 टमाटर मीडियम साइज़ के, इन्हें भी चॉप कर लिया। 1.5 टीस्पून नमक, 1 टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, 1 टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, 1 टीस्पून हल्दी पाउडर, 1 टेबलस्पून धनिया पाउडर और 1 टीस्पून गरम मसाला पाउडर। इसके साथ ही 2 तेज़पात, ये मेरे छोटे हैं इसलिए मैंने 4-5 लिए हैं, 6 लौंग, 4 हरी इलायची और 1 दालचीनी का पीस 2 इंच का। फ्लेम हमने ऑन कर दिया। हमने लिया है पैन में आधा कप ऑयल और इसमें हम डालेंगे ये अपनी कटी हुई प्याज। इसे फ्राई करेंगे। प्याज हमारी फ्राई हो चुकी है और इसे हमें गोल्डन ब्राउन नहीं करना है। अब हम ये खड़े मसाले डाल देंगे। इसके साथ ही हम डाल देंगे chicken और इसका कलर चेंज होने तक इसे फ्राई करेंगे हम। chicken का कलर चेंज हो चुका है। अब इसमें हम डालेंगे लहसुन का पेस्ट और या कुटा हुआ लहसुन और हरी मिर्च कुटी हुई, और इसे 1 मिनट फ्राई करेंगे chicken के साथ। लहसुन भी फ्राई हो चुका है। अब हम डाल देंगे ये कटे हुए टमाटर।
5 से 7 मिनट हम ढककर पकाएंगे। अब हम टमाटर के सॉफ्ट होने का इंतज़ार करेंगे। जब तक हम खुरफे को रफली चॉप कर लेंगे। 5 मिनट हो चुके हैं और टमाटर बिल्कुल सॉफ्ट हो चुका है। और ये टमाटर हमने छील कर काटा था तो ये जल्दी गलता है, नहीं तो छिलका इसका नज़र आता है। तो आप छील कर डालें या बग़ैर छीले डालें। तो अब हम डालेंगे ये अपने पाउडर्ड मसाले, इन्हें मिक्स करेंगे। कटा हुआ khurfa भी मिलाते जाएंगे। खुरफे में पानी ज़्यादा होता है तो इसमें हमें पानी डालने की ज़रूरत नहीं है। khurfa अपना पानी छोड़ता रहेगा और मसाला भुनता रहेगा और khurfa भी भुनता रहेगा इसके साथ। तो काटते जाएं khurfa, मिलाते जाएं और इसे ढक दिया करें। हमने सारा साग काट कर डाल दिया। अब इसे भुनने के लिए हम 20 मिनट ढककर पकाएंगे, जिससे chicken भी गल जाए और ये साग भी भुने। आधा घंटा हो चुका है chicken khurfa साग को पकते हुए और 20 मिनट हमने लो फ्लेम पर पकाया और 10 मिनट हमने इसको मीडियम टू हाई फ्लेम पर पकाया, क्योंकि इसमें पानी बहुत ज़्यादा होता है तो उसे खुश्क करने के लिए और मसाले को बिल्कुल भुना हुआ बनाने के लिए हमने 10 मिनट पकाया है खोलकर। अब ये देखें ऑयल सेपरेट हो चुका है मसाले से, इसका मतलब ये तैयार हो चुका है। अब इसे हम डिश आउट करते हैं और आपके सामने पेश करते हैं। Chicken khurfa साग हमने तैयार कर लिया है। आपने ऐसी डिश नहीं खाई होगी, लेकिन इस डिश को आप ज़रूर ट्राई करें। और वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, दिल करे लाइक करें, शेयर करें, चाहें तो कमेंट भी कर सकते हैं। एक नए वीडियो में नई डिश के साथ फिर हाजिर होती हूँ। अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखें। Thanks for watching.